यूके हिजामा साइंसिस चैत्र के अगरणी हिजामा संस्तानों में से एक अधी आधुनिक सुविदाओं से सुसजित स्टेट अफ़ दा आर्ट हिजामा सेंटर आधी है आधी हम डोक्टर फशीष दिनक मेनेजिंग डिरेक्टर यूके जामा साइट शेज आज हम बालों का एक बहुत ही शांदार रिजल्ट के साथ फिर आजी हमारे पास बेटें हैं बहुत ही काशिपुर के बहुत मशूर शक्सियत हैं इनका इससे पिलेक यह पब्लिक स नसारी साथ हैं यह उसी स्कूल के पिड़दारा द्या पगते उस से सबंगते इनको बालों की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी lips ने दो थिन चाल से और काफी ज्यादा इनके गिरने ले थे बहुत साथ बहुत ज्यादा पैसियस बन गए थे और बैलों में जगे जगे जे तो हमने उसके बाद मत्रफ पर ट्रिक्टमेंट इस्टार्ट किया है अभी हम दिखाते हैं मत्रफ की पहले की क्लिप के पहले क्या कंडिशन थी जो बालों की कंडिशन थी वह जगे जगे काफी थिनिंग थी बाल बहुत पतले थे और हैर फोल काफी ज्यादा होने की वेज़ लगबग 60-70% बाल चले गए थे अब हम मत्रफ से बात भी करेंगे और आपको बताएंगे कि अब लेटेस्ट रूंकी क्या कंडिशन है लेकिन इससे पहले हम आपको दिखाते हैं मत्रफ के ट्रीटमेंट के टाइम भी क्लिप और यह रही मत्रफ के ट्रीटमेंट के आपकोा सबश्टिमट थीए और लेकिन अब पहले में और आप में क्या आंतर हुआ है तो यह मत्रफ की इस थाँर में पहले इस alt теп झाले चले यह काफी बड़े बाल सकते और आब हम बात करेंगे मत्रफ से और पूछेंगे कि बताईए आपको ये मसल आपको कपचे दिकती है और आपको कपचे जा रहे थे आपको के ता में जूट हो आप आपको पांच शाल सब समझ जा थी और काफी परेशान था मैं चीज से कि जो है तो जो है लुक सारा वेकार हो चुका था फिर आपकी मैंने खिलिप देखी वी सब के सामने है माशाला और आगे कि जो है जो भी प्रसुजर होगा वाप बताएंगे कंट्यूनियों करेंगे चीज को तो यह मतसब की अभी तीन सीटिंग हुए है तीन सीटिंग के बाद बहुत ही शानदा बड़ा हमेजिक रिसर्ट है और हमें बताते हैं कि अपने सभी विवर्स को बहुत ज्यादा प्रिजंदा हो रही है और आचा है हम आगे भी ऐसी बहुत सारी प्रिजंदा की वीडियो आपको दिखाएंगे जिससे आपको पता चलेगा कि यह ट्रीटमेंट कितना कारगर है अभी तीन सीटिंग के बाद मात सब की बाल काफी मदगूत हु झाल